नमस्कार दोस्तों, आप सभी का जो है GyanTilak IAS Academy में स्वागत है। मैं रुपेश वर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे संविधान के स्रोत के संदर्भ में कि अमेरिका के संविधान से क्या लिया गया है, ब्रिटेन के संविधान से क्या लिया गया है और यहाँ तक जो है आयरलैंड के संविधान से क्या लिया गया है। इन सभी महत्वपूर्ण देशों से क्या लिया गया है, अपने संविधान में जो समाहित किया गया है, उन प्रावधानों के संदर्भ में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो हम लोग जो है अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं। इसमें पहला है कि जैसे ब्रिटेन के संविधान से क्या लिया गया है। पहला है ब्रिटेन, ब्रिटेन के संविधान से जो है जैसे संसदीय प्रणाली हो गया, संसदीय प्रणाली जो कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है, संसदीय प्रणाली, संसदीय संसदीय विशेष विशेषाधिकार, संसदीय विशेषाधिकार, और फिर जो है विधि के समक्ष समता, विधि के समक्ष, विधि के समक्ष समता। विधि के समक्ष समता का तात्पर्य क्या है कि विधि के समक्ष सभी लोग समान है, कोई छोटा बड़ा नहीं है। ये जो है कहाँ से लिया गया है? ये ब्रिटेन से लिया गया है। कहाँ से? ब्रिटेन से। ब्रिटेन, ब्रिटेन के संविधान से लिया गया। परीक्षा में पूछ सकता है कि संसदीय प्रणाली जो है संविधान में जो समाहित किया गया है भारतीय संविधान में कहाँ से लिया गया है, या संसदीय विशेषाधिकार कहाँ से लिया गया है, विधि के समक्ष समानता जो है ये कहाँ से लिया गया है। तो आप इसमें बता सकते हैं कि आप ब्रिटेन के संविधान से जो है लिया गया है। फिर अब इसमें हम देखते हैं अमेरिका के संविधान से क्या लिया गया है। हम लोग जो है जैसे मौलिक अधिकार पढ़ चुके हैं, न्यायपालिका पढ़ चुके हैं, न्यायिक पुनर्वलोकन पढ़ चुके हैं, तो इन सभी को कहाँ से लिया गया है? एक तरीके से अमेरिका से लिया गया है। जैसे इसमें, जैसे इसमें जो है एक क्या है, न्यायपालिका, न्यायपालिका, न्यायपालिका है, न्यायिक पुनर्वलोकन है, न्यायिक, न्यायिक पुनर्विलोकन, न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति जो था, और फिर मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार, उपराष्ट्रपति का पद, उपराष्ट्रपति का पद, का पद। इसमें क्या हो गया? न्यायपालिका हो गया, न्यायिक पुनर्वलोकन का पद हो, न्यायिक पुनर्वलोकन की शक्ति हो गया, मौलिक अधिकार हो गया, उपराष्ट्रपति का पद। ये कहाँ से लिया गया है? ये अमेरिका के संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान में जो समाहित किया गया है ये अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अमेरिका, अमेरिका।
अमेरिका। और फिर जो है इसी में एक जो महत्वपूर्ण है, बार बार परीक्षाओं में पूछा गया है कि जो है विधि के समक्ष समान संरक्षण, जैसे यहाँ पे क्या था, विधि के समक्ष समता था, यहाँ पर समता है, लेकिन जो है यहीं पर जो है ये क्या है, विधि के समक्ष समान संरक्षण, विधि के समक्ष, विधि के समक्ष के समक्ष समान संरक्षण, समान संरक्षण। विधि के समक्ष समान संरक्षण का तात्पर्य क्या है? विधि जो है, जो सही व्यवहार करेगा उसके साथ सही व्यवहार करेगा, संविधान भी, कानून भी, और जो गलत व्यवहार करेगा उसके लिए जो है सामने गलत व्यवहार करेगा, संविधान और कानून दोनों। तो यहाँ पर जो है ये क्या है, ये भी अमेरिका से ही लिया गया है, अमेरिका, अमेरिका। अब इसमें दोस्तों प्रश्न कैसे पूछ सकता है कि न्यायपालिका का प्रावधान जो संविधान में, भारतीय संविधान में समाहित किया गया है, ये कहाँ से लिया गया है? तो आप इसमें टिक लगा सकते हैं कि यह अमेरिका के संविधान से लिया गया है। न्यायिक पुनर्वलोकन की शक्ति जो सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त है, ये जो भारतीय संविधान में समाहित है, इसे कहाँ से लिया गया, किस देश से लिया गया है? अमेरिका से लिया गया है। मौलिक अधिकार जो है कहाँ से लिए गए हैं? ये भी अमेरिका से लिया गया है। उपराष्ट्रपति का पद, उपराष्ट्रपति का पद कहाँ से लिया गया है? ये जो है अमेरिका, अमेरिका से लिया गया है। विधि के समक्ष समान संरक्षण ये कहाँ से लिया गया है? अमेरिका से लिया गया है। ये तो हम लोग ब्रिटेन पढ़ लिए, अमेरिका पढ़ लिए, जो विशेषाधिकार जो लिए गए हैं भारतीय संविधान में समाहित किए गए हैं उनको हम लोग पढ़े। अब इसमें हम पढ़ते हैं कि आयरलैंड, आयरलैंड इसमें जो हम लोग देखते हैं कि आयरलैंड के संविधान से क्या लिया गया है। आयरलैंड, आयरलैंड जो है इसमें आयरलैंड बार बार परीक्षाओं में यहाँ से प्रश्न पूछा गया है। इसमें दो महत्वपूर्ण हैं। इसमें जो है बार बार परीक्षाओं में ये पूछा गया है कि नीति निर्देशक तत्व जो छत, अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक प्रावधान किया गया है, नीति निर्देशक तत्व डीपीएसपी, इसका प्रावधान संविधान में जो लिया किया गया है ये किस देश से लिया गया है? तो आप इसमें लिख सकते हैं कि आयरलैंड के नीति निर्देशक तत्व, नीति निर्देशक, नीति निर्देशक तत्व ये कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड से। इसी को डीपीएसपी भी कहा जाता है, डीपीएसपी। और फिर इसके बाद जो है आयरलैंड के बाद दूसरा क्या है, कौन सा चीज जो है आयरलैंड से लिया गया है? राज्यसभा में जो 12 सदस्यों का मनोनयन किया जाता है उसका प्रावधान भी आयरलैंड से लिया गया है। क्या चीज? राज्यसभा में, राज्यसभा में, राज्यसभा में बारह सदस्यों का, बारह सदस्यों का मनोनयन मनोनयन जो ये कहाँ से दोस्तों किया, लिया गया है? ये आयरलैंड के संविधान से। अब इसमें कैसे प्रश्न पूछ सकता है, बन सकता है? आप लोग जब प्रैक्टिस सेट सेट जो है सॉल्व करेंगे तो इसमें जो है आपको प्रश्न मिलेगा कि नीति निर्देशक तत्व जो है ये कहाँ से लिया गया है? तो आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। या जो है राज्यसभा में जो बारह सदस्यों का मनोनयन किया जाता है राष्ट्रपति द्वारा, ये कहाँ से लिया गया है? तो आयरलैंड के संविधान से जो है लिया गया है। तो आपका जो है ब्रिटेन हो गया, अमेरिका से क्या लिया गया, ब्रिटेन से क्या लिया गया, आयरलैंड से क्या लिया गया। अब चौथा पॉइंट हमारा है इसमें जो है संघात्मक व्यवस्था। क्या है इसमें जो है संघात्मक व्यवस्था, संघात्मक व्यवस्था, संघात्मक व्यवस्था जो है कहाँ से लिया गया है? इसमें हम देख सकते हैं, अगर ये प्रश्न आ जाता है संघात्मक व्यवस्था या संघीय सरकार ये किस देश से जो है व्यवस्था को लिया गया है, तो आप इसमें लिख सकते हैं कि यह कनाडा से लिया गया है। कहाँ से? कनाडा, कनाडा से लिया गया है। 1935 के अधिनियम द्वारा लिया गया है, 35 के अधिनियम द्वारा, 1935 के अधिनियम द्वारा लिया गया है। तो ये संघात्मक सरकार या संघात्मक व्यवस्था कहाँ से लिया गया है? कनाडा से लिया गया है या 1935 के अधिनियम से लिया गया है। ये चौथा पॉइंट था हमारा, चौथा, ये तीसरा, और अमेरिका ब्रिटेन वो पहला दूसरा। फिर इसके बाद हमारा पांचवा हम इसमें देखते हैं। पांचवा बार बार जो है परीक्षाओं में पूछा जाता है कि जो है संविधान संशोधन कहाँ से लिया गया है। क्या चीज? संविधान संशोधन, संविधान में जो संशोधन किया जाता है वो कहाँ से लिया गया है? ये व्यवस्था या प्रावधान कहाँ से? संविधान संशोधन, संविधान संशोधन जो है ये दक्षिणी अफ्रीका से लिया गया है, दक्षिणी अफ्रीका से लिया गया है। दक्षिणी अफ्रीका के संविधान से भारतीय संविधान में इसे समाहित किया गया है। इससे प्रश्न कैसे बन सकता है? बार बार परीक्षाओं में दोस्तों इसको पूछा गया है, ये जितना जो है बताया जा रहा है। भारतीय संविधान में जो संविधान संशोधन की प्रक्रिया है या संविधान संशोधन जो किया जाता है, ये जो है किस संविधान, किस देश के संविधान से लिया गया है, तो आप इसमें लगा सकते हैं दक्षिणी अफ्रीका के संविधान से लिया गया है। फिर इसमें छठवां है जो है राष्ट्रीय आपात, राष्ट्रीय आपात, राष्ट्रीय आपात किस देश से लिया गया है? जो आपातकाल लगता है, राष्ट्रीय आपात, ये जो है जर्मनी के संविधान से लिया गया है। किसके? जर्मनी, राष्ट्रीय आपात जर्मनी। राष्ट्रीय आपात कहाँ से लिया गया है? जर्मनी से। इससे प्रश्न बनता है कि राष्ट्रीय आपात का प्रावधान जो भारतीय संविधान में समाहित किया गया है उसे किस देश से लिया गया है? तो जर्मनी से लिया गया है। फिर एक है कि जो है राष्ट्रीय आपात के बाद समवर्ती सूची, समवर्ती सूची जो है किस देश किस से लिया गया है? समवर्ती सातवां है समवर्ती सूची, समवर्ती सूची, समवर्ती सूची जो है ये कहाँ से लिया गया है? समवर्ती सूची जो है ये ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। क्या है? ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। अब इसमें प्रश्न कहाँ से कैसे बनता है कि समवर्ती सूची का संविधान, जो समवर्ती सूची की व्यवस्था भारतीय संविधान में समाहित की गई है, यह किस देश से लिया गया है? तो आप इसमें जो है लगा सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया के संविधान से भारतीय संविधान में संविधान सभा के द्वारा जो है इसे समाहित किया गया था। और फिर जो है समवर्ती सूची के बाद नेक्स्ट पॉइंट है हमारा गणतंत्र। गणतंत्र कहाँ से लिया गया है? आठवां, आठवां गणतंत्र, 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 गणतंत्र कहाँ से लिया गया है? ये फ्रांस से लिया गया है। कहाँ से? फ्रांस, फ्रांस। दोस्तों गणतंत्र ये प्रश्न पूछ सकता है, जो हम लोग हैप्पी रिपब्लिक डे बनाते मनाते हैं 26 जनवरी को, ये कहाँ से लिया गया है? ये जो है, ये जो है फ्रांस से लिया गया, फ्रांस के संविधान से इसे समाहित किया गया है। फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट है नौवां। नौवां जो है हम लोग इसमें देख सकते हैं यहाँ पे जो है नौवां, नौवां क्या है? कैग या नियंत्रक महालेखा परीक्षक का प्रावधान जो है संविधान में किसके तहत लिया गया? 1935 के अधिनियम के द्वारा नियंत्रक महालेखा परीक्षक के पद का प्रावधान भारतीय संविधान में किया गया है। क्या है? नियंत्रक महालेखा परीक्षक, नियंत्रक महालेखा परीक्षक, महालेखा, महालेखा परीक्षक, नियंत्रक महालेखा परीक्षक ये कहाँ से लिया गया है? ये जो है, ये जो है 1935 अधिनियम के द्वारा जो है लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? 1935 के अधिनियम के द्वारा जो है लिया गया है। और फिर उसके बाद जो है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया हम लोग देख सकते हैं, यहाँ पर स्पेस से फिलहाल कवर कर देते हैं। ये नौवां हो गया। दसवां पॉइंट जो है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया क्या है? विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, विधि द्वारा, दसवां है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, दसवां विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया यह कहाँ से लिया गया है? यह जापान से। कहाँ से? जापान से। और एक होता है विधि द्वारा सम्यक प्रक्रिया, यह अमेरिकी, अमेरिका से लिया गया है। ग्यारहवां हम लोग देख सकते हैं विधि द्वारा सम्यक प्रक्रिया, विधि द्वारा स्थापित, स्थापित सम्यक प्रक्रिया, सम्यक, सम्यक प्रक्रिया ये कहाँ से लिया गया है? ये जो है अमेरिका से लिया गया है, अमेरिका, अमेरिका। अब जो है इसमें हमारा का कितना हो गया? ग्यारह। एक अब इसमें प्रश्न कैसे पूछ सकता है? विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जो है इक्कीस देश के संविधान से लिया गया है, तो ये जापान से जो है लिया गया है। और फिर इसके बाद जो है विधि द्वारा स्थापित सम्यक प्रक्रिया कहाँ से लिया गया है? यह अमेरिकी शब्दावली है, एक तरीके से अमेरिका से लिया गया है। जबकि अमेरिका के संदर्भ में हम लोग इसके पूर्व में भी पढ़ चुके हैं कि जैसे वहां पर हम लोग पढ़े थे कि जो है न्याय पुनर्वलोकन हो गया, न्याय पुनर्वलोकन के बाद न्यायपालिका, न्याय पुनर्वलोकन, मौलिक अधिकार, उपराष्ट्रपति का पद, ये और विधि के समझ समान संरक्षण, ये कहाँ से लिया गया? अमेरिका से। विधि के द्वारा स्थापित प्रक्रिया अमेरिका से लिया गया है। और फिर इसके बाद हमारा ये अगर इसके आधार पर ये देखा जाएगा तो भारतीय संविधान में जो है जो अधिकांश चीजों को शामिल किया गया है वह 1935 के अधिनियम से जो है समाहित किया गया है। और उसके अलावा जो है विभिन्न देशों से, जैसे आप इसमें एग्जाम्पल दे सकते हैं, ब्रिटेन हो गया, अमेरिका हो गया, आयरलैंड हो गया, जापान हो गया, फ्रांस हो गया और जो है दक्षिण अफ्रीका हो गया। मतलब ये जो है आप इसका एग्जाम्पल जो है सेट करके इसको आप दिखा सकते हैं, कह सकते हैं। फिर इसके बाद जो है हमारा फिलहाल ये कंप्लीट हो गया। इसीलिए जो है भारतीय संविधान को उधार का थैला भी कहा जाता है। जो भारतीय संविधान में विभिन्न देशों से विभिन्न जो है व्यवस्था लिया गया है, इसीलिए भारतीय संविधान को जो है उधार का थैला भी कहा जाता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जो है लाइक करिए, चैनल को यार सब्सक्राइब करिए और अधिक से अधिक जो है शेयर करिए। धन्यवाद।